थेंक्यू मैं कलकाता वेस्ट वेंगल मुंडलनार्शरी का तरुप से देखा रहा हूं देखिए एक गंगा बर्दन नारियल का पेड़ देखिए मिट्टी से मिट्टी का उपर मिट्टी में गिर रहा है नारियल यतना जल्ली फॉल आता है अगर ये पोदा लागाने का वनितना भॉड़ आराम से फॉल आएगा क्योंकि थो छोटा वाला इट बड़ा होना चाहिए तो ऑस इसका एतना तख हो तो ऐसे orada आजाएगा इसका ज्यादा मने शुक्ना नहीं चाहिए पानी देन आ चाहिए ज्याध hm एक भाट ज्याद़ करे पानी हर टैम इसका मने उनिषोर पानी रखना चाहिए पानी जितना जितना ज्यादा रहेगा पानी तो फॉल जोल्दी आएगा यह देखो इधर फिलाओ रहा है इधर भी नारियल हो गया बड़ा बड़ा इसका पानी क्या भी खाचियात है और इसका फॉल कॉंप्लीट करेगा तो नारियल बनाएंगा तो भी चलेगा और अभी देखा रहा हो देखे एक केरालियान हाइबरीड यह चोटा पेड यह पांच पिट का हाइड हो गया यह अज तीन साल फॉल आ रहा है देखो यह पेड में अभी अभी जो नारियल है कम से कम देट सो से दूसो फॉल है देट 2500 फॉल आरङम से इसमें है यह पेड में तीन पांच पूट हाइट का है तो इसका भी किम्मत ज्यादा नहीं है यह पेड का थोड़ा भाव कुम रहता है पोधा का तो यह पोधा भी लेगा तो मिल जाएगा अल्लाइन डेरिवेरी करता हूं जादा जादा टेरेन वे देखिए एक आदमे खड़ा कर दिया देखिए वो शरका उपर कात पे देखिए नारियल है मिट्रा गोड़ा पे खड़ा है मेरा और भी बहुत सरे वीडियो सब छोड़के रखा हूं जो जिसका जो पोदा चाहिए वो बोल सकता है मिल जाएगा मोंडोलार्सर इसके साथ कंटेक कीजिए इसका भी पानी का भी खशियत अच्चा है खाने में थैंक यू कोलकाता वेस्ट बेंगाल